नमस्कार दोस्तों, मैं रजनीश कुमार पांडे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपके अपने YouTube channel practice mock SSC पर। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? पूरे अच्छे होंगे और पूरी दमदार तरीके से तैयारी चल रही होगी, ठीक है। आशा ही नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि आप लोग बहुत अच्छे से और बहुत मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। इसके साथ साथ जो वन लाइनर का बोला था मैंने वो भी, और डेली जो करंट में चल रहा है उसे भी छोटे से सेशन में, मतलब छोटा पैकेट बड़ा धमाका होने वाला है, और आज ही नहीं डेली, ठीक। आप लोगों के लिए डेली कुछ ना कुछ वर्क कर रहा हूँ, कैसे क्रिएटिव अच्छे से अच्छा करके आप लोगों तक पहुँचा पाऊँ, ताकि आप लोगों के एग्ज़ाम में जो है काफ़ी हेल्प इस मंच के माध्यम से हो सके, ठीक है। काफ़ी एग्ज़ाम आ रहे हैं, ठीक है, जैसे कि वीडियो का भी अभी आने वाला है, ठीक है, C H S L, C G L, E P F O S ऐसे मतलब तमाम जो है वैकेंसीज आ रही हैं, कुछ आने वाली है, ठीक है। चुनावी वर्ष है, ठीक, तो आ, मतलब वैकेंसीज भी काफ़ी आएंगी, बशर्ते आप लोगों की तैयारी दमदार हो, क्योंकि वैकेंसी आएगी जाएगी, अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं होगी तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। लहरों से डरकर नौका कभी पार नहीं होती, लहरों से डर के नौका कभी पार नहीं होती, और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो पूरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि कोशिश आप लोग मेरे साथ अच्छे से कर रहे होंगे और रिजल्ट भी हम लोगों का डेफिनेटली 100% पॉजिटिव रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को, ठीक। उससे पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सेशन को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए कुल मिलाकर, ठीक है। डेली मैं आप लोगों से कहता हूं, आप लोगों के कमेंट भी मैं पढ़ता हूं, ठीक है। जो भी आप लोगों की आ, जो भी डिमांड है उसे पूरा करने की भी कोशिश करता हूं, तो प्लीज़ आप लोग भी सपोर्ट करें। एक गुड न्यूज़ और मैं आप लोगों को देना चाहता हूं प्यारे दोस्तों, PracticeMock SSC की जो PracticeMock की जो वेबसाइट है और PracticeMock का जो ऐप है, उसे आप लोग ऐप को डाउनलोड कीजिए, और डाउनलोड करेंगे तो आपको जीए में बहुत ही दमदार प्रश्न मिलेंगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। वहाँ पे क्विज के रूप में बहुत सारे हम लोगों ने इंपॉर्टेंट डाटा रखा हुआ है, हिस्ट्री में भी पूरा मतलब डिवाइड करके, ठीक है, 10-10 महत्वपूर्ण प्रश्न, लगभग बहुत सारे टेस्ट वहाँ पर हैं, और वो पुराने नहीं हैं, उसे डेली अपडेट करती है टीम, जो कि परीक्षा में आए हुए हैं, किसी न किसी परीक्षा में आए हुए प्रश्नों का कलेक्शन है वहाँ पे, तो वहाँ पे, पे जाकर भी आप लोग अपनी तैयारी को मतलब एक अच्छा रूप दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग वेबसाइट पर और PracticeMock के ऐप पे जाके उन्हें जो है सॉल्व करें। मान लीजिए आपने पूरा दिन पढ़ा, हिस्ट्री के 10 क्वेश्चन लगा लीजिए, खाना खा रहे हैं, current affairs की सीरीज़ देख ली, उसके बाद पॉलिटी के 10 क्वेश्चन लगा दिए, स्टैटिक के 10 क्वेश्चन लगा दिए, current affairs के भी क्वेश्चन वहाँ पर है। तो आप लोगों के लिए ही है ये सारी चीज़ें, तो आप लोग उसका लाभ उठाइए, ठीक है। तो आप लोग इस काम को भी कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों के लिए जो है आज की जो महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं वो मैं लेकर आया हूँ। प्यारे दोस्तों, आज बहुत ही ज़्यादा चर्चा में एक नाम है, वो नाम है प्रवीण सूद, और आप लोग कहीं ना कहीं इस नाम से जो है परिचित होंगे। प्रवीण सूद ये कौन है प्यारे दोस्तों? कल तक ये कर्नाटक के डीजीपी थे, कर्नाटक के क्या थे? डीजीपी। लेकिन आज इनके नाम पे क्या लग गया है? फॉर्मर, यानी कि अब ये कर्नाटक के पूर्व डीजीपी थे। इन्हें हाल ही में, प्रवीण सूद को हाल ही में, ठीक है, मोदी गवर्नमेंट ने जो है सीबीआई का डायरेक्टर घोषित किया है। तो प्रवीण सूद कौन है? अब ये सीबीआई के डायरेक्टर है, ठीक है। कर्नाटक चुनाव का जो है आ, इलेक्शन का जो है रिजल्ट भी आ चुका है और वहाँ पे आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जो है मल्लिकार्जुन खड़गे जिसके अध्यक्ष हैं उसके नेतृत्व वाली सरकार ने वहाँ पर जीत हासिल की है। बीजेपी वहाँ पे दूसरे नंबर पे थी, हालांकि पूर्व में बीजेपी की वहाँ पर सरकार थी, तो इसलिए नाम भी चर्चा में है। तो याद रखिएगा प्रवीण सूद को जो है सीबीआई डायरेक्टर के रूप में नियुक्ति मिली है। इसके साथ साथ एक चीज और आप लोग देखेंगे, मोचा, कहीं कहीं इसे माचो भी बोलते हैं, जो भी है, ठीक है प्यारे दोस्तों। क्या है ये? ये साइक्लोन है, ये चक्रवात है, जो कि कहां पर आया है? जो कि बांग्लादेश प्लस म्यांमार में, यहाँ का जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित, काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हुआ है ये, ठीक है। बे ऑफ बंगाल से टकरा रहा है ये, ठीक है। तो ये यहाँ ये जो इस वर्ष का मतलब कहा जा सकता है कि सबसे दमदार ताकतवर जो है साइक्लोन है, चक्रवात है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखेंगे। इससे पहले एक चीज़ और ये देखिएगा, यहाँ पे एक चीज़ और देखिएगा प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं कर्नाटक की, ठीक है, अगर मैं बात करूं प्यारे दोस्तों कर्नाटक की, तो कर्नाटक का एंशियंट में यानी कि प्राचीन में इसका नाम क्या था प्यारे दोस्तों? मैसूर। याद रखिएगा इसका नाम था मैसूर। इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है बेंगलुरु, ठीक है, बेंगलुरु है। इसके साथ साथ कर्नाटक जो है इसमें दो हाउस है, ठीक है, कौन कौन से? इसमें लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव असेंबली भी है प्लस प्लस काउंसिल भी है, याद रखिएगा। ये यहाँ पर कर्नाटक में लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा और विधान परिषद, लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है, ये दोनों हाउस है यहाँ पर। अगर मैं बात करूं प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करूं, अगर मैं देखिए यहाँ पे बात करूं तो जो कर्नाटक है, इसे थोड़ा सा एक पॉइंट में देख लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लोकसभा जो सीट है उसकी संख्या है 28 और राज्यसभा जो सीट है उसकी संख्या है 12। वहीं लेजिस्लेटिव, वहीं लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल की सीट, ठीक है। देखिए लोकसभा की सीट, ये मैंने आप लोगों को बताया था, लोकसभा की सीट यहाँ पे 28 है, राज्यसभा की सीट 12 है। इसके साथ साथ ये जो है दो सदनों वाला राज्य है, यहाँ पे दो हाउस है, लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, ठीक है। तो ये 224 लेजिस्लेटिव असेंबली में और 75 लेजिस्लेटिव काउंसिल में यहाँ की सीटें हैं, यहाँ की सीटें हैं, याद रखिएगा। इसके साथ साथ ये एक चीज और देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट वन लाइनर जो आज चर्चा में है, ठीक है, 100 डेज, ठीक है, मतलब इसे याद रखिएगा यहां पे आप लोग, 100 दिन 100 भुगतान, ये 100 डेज 100 भुगतान, 100 दिन 100 भुगतान, ये आरबीआई लेकर आया है। ये आरबीआई की एक नया मतलब स्कीम लेके आया है, 100 दिन 100 भुगतान, ये आरबीआई लेकर आया है, 100 दिन 100 भुगतान। इसके साथ साथ एक चीज और, कॉन्स फेस्टिवल, कॉन्स फेस्टिवल बहुत ज्यादा चर्चा में है, मोस्टली जो बॉलीवुड को लेकर जो भी एक्ट्रेस है वो सब वहां पर जाती है, दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा, ये सब वहां पे जो है पार्टिसिपेट करती है। तो कॉन्स फेस्टिवल जो 2023 है उसका सेवेंटी सिक्स्थ एडिशन, मतलब कि छिहत्तरवां जो है वो संस्करण, ठीक, ये कहाँ पे मनाया जा रहा है? तो प्यारे दोस्तों ये मनाया जा रहा है फ्रेंच रिवरा, फ्रांस में। याद रखिएगा ये आज के कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर थे जो आप लोगों को पता होना चाहिए था। अब शुरू करते हैं हम लोग आज के सेशन को, 10 महत्वपूर्ण दमदार प्रश्नों को, ठीक है। Recently Manamadurai pottery has been given GI tag. This pottery is associated with which one of the following state? जो मानामदुरई मिट्टी के बर्तन है उसे जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों यह है तमिलनाडु से संबंधित है। किससे संबंधित है? तमिलनाडु से, तमिलनाडु से संबंधित है। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। ये जीआई टैग मिला है मानामदुरई मिट्टी को, ये तमिलनाडु में मिला है। और एक छोटा सा गांव है शिवगंगई डिस्ट्रिक्ट, एक जिला है, ठीक है, वहां पे एक छोटा सा गांव है मानामदुरई, वहां की मिट्टी को तमिलनाडु में वहां की मिट्टी को जो है जीआई टैग मिला है, जो कि मड एक तरह से कीचड़ वाली मिट्टी है और इसमें जो है वैगी रिवर से जो है इसकी क्ले मिट्टी से इनके बर्तनों को जो है सजाया जाता है, फिर उस पर कलर वगैरह की जाती है। तमिलनाडु की कैपिटल प्यारे दोस्तों Chennai, governor R N Ravi और चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन। याद कीजिएगा प्रीवियस क्लास को मैंने ट्रिक बताई थी कि जो ये एम के स्टालिन जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री है, जो सीएम है, इनकी पार्टी का नाम इसी में छुपा हुआ है। ट्रिक बताया था मैंने, जल्दी से मुझे कमेंट करके इनकी पार्टी का नाम बताइए। अगला question, consider the following statements. It is a technology arm of Ministry of Port, Shipping and Waterways. It is based at IIT Madras. It was established under the ambitious Sagarmala program. ये जो विशेषताएं हैं ये किसकी बात करती है? ठीक है, वो करती है NTCPWC, यानी कि ये जो है NTCPWC यह बंदरगाह नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय की एक प्रौद्योगिकी की एक शाखा है जिसे आईआईटी मद्रास पर यह आधारित है और ये सागरमाला कार्यक्रम के तहत स्थापित किया गया है। तो ये क्या है, ये क्या है NTCPWC? प्यारे दोस्तों ये है national technology centre for ports waterways and coast, ठीक है, जिसे आईआईटी मद्रास ने डिस्कवरी किया है अपने कैंपस में। सर्वानंद सोनोवाल जो कि यूनियन मिनिस्ट्री है, यूनियन मिनिस्टर है किसके? Ministry of port shipping and waterways के, इन्होंने इनोग्रेट किया है। 77 करोड़ रुपए की लागत आई है, ठीक है, 77 करोड़ रुपए की लागत आई है। यूनियन मिनिस्टर की बात करें ministry of port shipping and waterways की, तो सर्बानंद सोनोवाल यूनियन मिनिस्टर है, जबकि मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट में श्रीपद नायक और शांतनु ठाकुर है। A new book titled A Resurgent North East Narratives of Change has been written by, ठीक है, इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस पुस्तक को लिखा है आशीष कुंद्रा, जो कि एक आईएएस ऑफिसर भी हैं, ठीक है। आशीष कुंद्रा ने इस बुक को लिखा है a resurgent north east narratives of change, ठीक है, और इसे पब्लिश किया है हार्पर कॉलिंस इंडिया ने। अगला क्वेश्चन, भारत के किस केंद्रीय मंत्रालय ने सुप्रीम कार्यक्रम शुरू किया है? ठीक है, सुप्रीम कार्यक्रम। अब देखिए मैंने आप लोगों से याद कीजिए, मन में आ जाना चाहिए, मैंने मोदी गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम है उसकी सबकी फुल फॉर्म होती है, तो ये सुप्रीम की भी अपनी एक फुल फॉर्म है। सुप्रीम युवा साथी स्वामित्व सब चीज के बारे में पढ़ा चुका हूं। चैनल पर नए हैं, प्लेलिस्ट में सारी current affairs की वीडियोस है, उसे ये ना माने कि वो सिर्फ एक दिन का current affairs है। आज की क्लास में पिछले 10 दिनों के current affairs से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों को छांट के मैं लेकर आया हूं। तो ये सिर्फ एक दिन की क्लास नहीं है, वो ये है कि इस मंच के माध्यम से आपको एक दिन में प्रोवाइड की जा रही है, लेकिन ये पिछले 10 से 12 दिनों का महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। ठीक है, जो बच्चे यूपी पीसीएस का पेपर वगैरह देकर आए हैं वो देख सकते हैं current affairs का वेटेज कितना है। याद रखिएगा, जो भी सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट है उसमें आपको एग्जामिनर घुमा सकता है, लेकिन current affairs एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि आप रिसेंटली पढ़ चुके होंगे, माइंड में होंगे, यदि घुमाने की कोशिश करेगा एग्जामिनर तो इजीली कैच कर पाओगे, बशर्ते स्टैटिक वाले पोर्शन में अगर वो घुमाना चाहे तो घुमा देगा, जबकि आप उसे कई कई बार पढ़े हो। तो फिर आप लोगों के पास है चॉइस, तो आप current affairs को स्ट्रॉन्ग कीजिए हमारे साथ। ठीक, तो ये जो सुप्रीम है ये है ministry of science and technology. ठीक है, इसमें एस जो है वो साइंस है, तो ऐसे भी याद रख सकते हैं। ठीक है, देखिए support for upgradation, preventive repair and maintenance of equipment. ठीक है, ऐसे याद रख सकते हैं, एस साइंस। ठीक है, इजीली आप लोग याद रख सकते हैं मतलब। ठीक है, ये जो प्रोग्राम है ये अगले तीन वर्ष के लिए होगा और इसमें 75-25 का रेशो होगा प्राइवेट और गवर्नमेंट में। ठीक है, additional information ministry of science and technology Jitendra Singh. तो याद रखिएगा जो सुप्रीम प्रोग्राम है वो ministry of science and technology ने लॉन्च किया है, जिसके जो मंत्री हैं वो हैं Jitendra Singh. Recently prime minister Narendra Modi has inaugurated the Namo medical education and <coughs> sorry and research institute in Silvassa. In मतलब किस राज्य में या किस यूटी में है। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों देखिए नमो मेडिकल है तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हम लोगों के लिए। ठीक है, Namo medical education and research institute. अब देखिए थोड़े बच्चे जो ज्योग्राफी जो मैप को जानते हैं वो बहुत इजी प्रश्न है। ठीक है, वो बहुत, ये बहुत ही इजी प्रश्न है। सिलवासा देख के आप लोग उत्तर कर पाएंगे। सिलवासा का संबंध यूपी से कहीं नहीं है, बिहार से कहीं नहीं है। रह गई बात बी और डी में कंफ्यूजन है, तो प्यारे दोस्तों लक्षद्वीप से संबंधित है कावारत्ती, तो ये भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं दादरा नागर हवेली और दमन दीव, याद रखिएगा, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि ये अलग अलग है, ये पूरा एक ही है। इन दोनों केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर एक कर दिया गया, जिसकी कैपिटल मतलब सिलवासा, याद रख सकते हैं हम लोग। तो इसका उत्तर है, इसका आंसर है सिलवासा।
4850 करोड़, 4850 करोड़ की लागत से ये प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये बन रहा है, ठीक है, जो कि एक मील का पत्थर भी साबित होने वाला है मेडिकल उसमें। He has inaugurated the first ever medical college Namo medical education and research institute, ठीक है, जनवरी 2019 में इसकी आधारशिला फाउंडेशन स्टोन मतलब रखा जा चुका था, ठीक है। इस प्रोजेक्ट को Dwarka promenade and sea front to boost tourism in the region, ये याद रखिएगा आप लोग। दादरा एंड नागर हवेली की बात, दादरा नागर हवेली और दमन दीव की बात करें तो इस पहले यहाँ पे जब अलग अलग था तो सिलवासा संबंधित था, लेकिन अब इस पूरे यूटी की कैपिटल हो गई दमन। और जो यहाँ पे ना सीएम वगैरह नहीं होते हैं दिल्ली को छोड़कर, ठीक है, दिल्ली पुडुचेरी वगैरह को छोड़कर, मतलब बाकी के जो यूटी है वहाँ पे सीएम नहीं होते, वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, प्रशासक होते हैं, जो कि आईएएस ऑफिसर या एलजी के इक्विवेलेंट टाइप होते हैं। तो ये हैं प्रफुल्ल पटेल, याद रखिएगा। Former IAS officer Himanshu Mohan Chaudhary has passed away recently. He was the first recipient of Padam Shri from which state of India? पूर्व आईएएस अधिकारी हिमांशु मोहन चौधरी का हाल ही में निधन हो गया है। वो किस राज्य के पहले पद्मश्री प्राप्त करता थे? तो प्यारे दोस्तों ऐसे भी याद रख सकते हो, राजस्थान में तो बहुत सारे लोग हुए होंगे, तो इनके तो प्रथम अगर मान लीजिए जीवित है तो शायद ऐसा हो सकता है एलिमिनेट कर सकते हो कि नहीं होंगे। सेम हरियाणा। तो अब उत्तर होगा त्रिपुरा और त्रिपुरा और मणिपुर। तो प्यारे दोस्तों इसका आंसर है त्रिपुरा। आप लोगों के लिए होमवर्क, त्रिपुरा की कैपिटल, त्रिपुरा की कैपिटल। देखिए कमेंट सेलेक्टेड स्टूडेंट ही देख रहे हैं, दे रहे हैं जो डेली जुड़ते हैं हम लोगों के चैनल से, ठीक, सभी लोग कमेंट दें। कमेंट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है, वो कमेंट आप करेंगे तो हो सकता है आपको कुछ दिनों तक वो याद रह जाए, ठीक। तो इसमें अगर हम बात करें, इनका ये एक रिसेंटली एक आईएएस ऑफिसर थे, ठीक है, त्रिपुरा से थे ये, अगरतला से, ठीक, जो इनका जन्म जो है वो उस समय बांग्लादेश में हुआ था। इन्हें पद्मश्री मिला हुआ है 1972 में, ठीक, 1972 में इन्हें पद्मश्री मिला था। Prakash Singh Badal, former chief minister of Punjab, has passed away recently. He was awarded the Padma Vibhushan in which year? देखिए अगर बात करें हम लोग इंडिया के जो टॉप मोस्ट, मतलब जो इंडिया के सर्वोच्च पुरस्कार हैं, तो नंबर वन पे प्यारे दोस्तों भारत रत्न आता है, नंबर वन पे भारत रत्न आता है, नंबर टू पे पद्म विभूषण आता है, नंबर थ्री पे पद्म भूषण आता है और नंबर फोर पे पद्म श्री आता है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो, सबसे बड़ा तो भारत रत्न है, फिर देखो नाम में ये बड़ा है, अक्षर इसमें ज्यादा है तो ये दूसरे नंबर पे, उससे कम इसमें तो ये तीसरे नंबर पे, और सबसे छोटा ये तो पद्म वाले लास्ट में ये सबसे छोटा होगा। तो ऐसे याद रख सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट में, ठीक है, 2015 में, तो देखो ये अगर इतना याद है आप लोगों को कि नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट में मिला है तो आप लोग ईजिली एलिमिनेट कर सकते हो। तो आंसर हो गया इसका 2015, ठीक है। Prakash Singh Badal has passed away recently. Prakash Singh Badal, former Chief Minister of Punjab and the leader of Shiromani Akali Dal, has recently passed away in Mohali, Punjab. He was born on 8 December 1927 at Abul Khurana near Malout, Punjab. ठीक है, एट्थ चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के, है ना। इन्होंने कई बार वहां पर वो करा। इसके साथ साथ ये ग्यारहवीं जो केंद्रीय सरकार थी उसमें जो है केंद्रीय मंत्री यानी कि यूनियन मिनिस्टर भी थे एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर में, मोरारजी देसाई के टाइम पे। इन्हें पद्म विभूषण दिया गया 2015 में। अगला question, USA has topped the medal tally at the 2023 Hyundai Archery World Cup stage first. What is the position of India? तो सब बच्चों को पता है भारत जो है इसमें दूसरे स्थान पे था। ये सारा आप लोग पढ़ लीजिएगा आप लोगों के लिए। अगला question, scientist from which space agency have successfully extracted oxygen from simulated lunar soil? किस अंतरिक्ष एजेंसी के वैज्ञानिकों ने नकली चंद्र मिट्टी से ऑक्सीजन को सफलतापूर्वक, देखिए कुछ ऐतिहासिक या कुछ ऐसा होता है ना तो उसमें या तो भारत होता है या फिर या तो भारत होता है इसरो, ठीक, या फिर नासा होता है, ठीक है। तो ये हम लोगों को पता है इस तरीके का ऑपरेशन इसरो ने नहीं किया, तो फिर इसका आंसर भी आप इजीली पकड़ सकते हो, नासा, ठीक है। नासा की अगर मैं बात करूं फुल फॉर्म की तो National Aeronautics and Space Administration, ये इसकी वो है। इसने जो है चंद्रमा पे मिट्टी, लूनर मिट्टी की जो है एक तरह से खोज की थी। इसके साथ साथ lunar soil refers to the fine grained material covering the moon surface. NASA का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए, एडमिनिस्ट्रेटर इसके कौन है? बेल नेल्सन। अगला question, recently Anant Maheshwari who is the president of Microsoft India has been appointed as the chairperson of which of the following? NASSCOM. इसका आंसर है नास्कॉम। अनंत माहेश्वरी जो कि प्रेसिडेंट है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के जो भारत में है, India, has been appointed as the chairperson of National Association of Software and Service Companies NASSCOM for the period 2023 to 24। इन्होंने कृष्णन रामानुजम की जगह ली है, ठीक है। नास्कॉम को 1988 में स्टैब्लिश किया गया था।
देवजनी घोष इसके कौन है प्यारे दोस्तों? प्रेसिडेंट हैं। तो I hope आप सभी लोगों ने एंजॉय किया होगा। ठीक, छोटी से सेशन में देख सकते हैं आप लोग, आप लोगों को आज की जो महत्वपूर्ण current affairs थी वो करा दी, पिछले 10 से 12 दिन का था वो करा दिया, करंट को स्टैटिक से जोड़कर भी कराने की कोशिश की है। तो आप लोग प्लीज सेशन को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों के साथ और लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक आप लोगों को खूब मन लगाकर पढ़ाई करना है, पूरा जबरदस्त ऊर्जा उत्साह के साथ। मिलते हैं कल पुनः इसी मंच के माध्यम से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।